आज हम कक्षा आठ के गणित विषय में बीजगणितीय अंकों के बारे में बात करेंगे। जैसा कि हमें पता है कि अंक गणित में अंकों का प्रदर्शन बहुत आसान है, जबकि बीजगणित में सिद्धांत तो वही है, लेकिन अंकों के प्रदर्शन में थोड़ा सा व्यवहारिकता बरतनी पड़ती है। जैसा हमें मालूम है कि प्रत्येक बीजगणितीय अंक को हम व्यंजक के रूप में व्यक्त कर सकते हैं और ये व्यंजक पदों से मिलकर बने होते हैं और एक बड़े व्यंजक के अगर हम दो या दो से अधिक ऐसे भाग कर लें जिनका गुणा, जिनका गुणनफल उस गुणन, उस संख्या के बराबर हो तो प्रत्येक को हम उसका गुणनखंड कहेंगे। और गुणनखंड निकालने के कई प्रकार हैं। हम कई विधियों से गुणनखंड का आकलन कर सकते हैं, जो कि हम अगले भाग में पढ़ेंगे। व्यंजक को समझने से पहले हमें यह भी जानना पड़ेगा कि व्यंजक कितने प्रकार के होते हैं। व्यंजक एक पदी हो सकते हैं, द्विपदी हो सकते हैं और तीन पदी व्यंजक हो सकते हैं। इसी प्रकार हम देखेंगे कि तीन पदी व्यंजक का गुणनखंड किस प्रकार से करते हैं। अब हम ये बताएँगे कि व्यंजक क्या होता है। पदों के समूह को व्यंजक कहते हैं। किसी बीजगणितीय संख्या को व्यक्त करने के लिए व्यंजक की आवश्यकता होती है। यहाँ पर अब हम ये देखेंगे कि हम व्यंजक को कैसे दर्शाएँगे। अगर हम अंक गणित में कोई संख्या लें, माना हमने 21 संख्या ली, तो हम ये देखते हैं कि इसके दो टुकड़े हम इस तरीके से दो भाग कर सकते हैं और दोनों का गुणनफल सात और तीन का गुणनफल 21 होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये दो भाग जो हैं वो 21 के गुणनखंड हैं। यदि हम अंक गणित में कोई संख्या व्यक्त करना चाहें तो मान लिया हमने एक ये संख्या लिखी, इसमें ये 12 का अंक जो है वो ये इसका चर मान नहीं, अचर मान है। और यहाँ पर हमने x का जो मान लिखा है वो चर है और y का जो मान लिखा है ये भी चर है। यानी x और y दो ऐसे अंक हैं जिनका मान हम बदल सकते हैं। चर के मतलब हम उनका मान बदल सकते हैं और अचर ऐसा मान है जिसको बदला नहीं जा सकता है। इसी प्रकार बीजगणित में हम घातों का भी प्रयोग करके संख्याओं का उल्लेख कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए हम अगर ये लिखें बारह एक्स की घात तीन। बारह यहाँ पर हमारा अचर मान है, एक्स यहाँ पर हमारा चर मान है, और जो इसके ऊपर ये तीन लिखा हुआ है, ये इसका घातांक कहलाता है। यहाँ पर शर्त यह है कि ये घातांक का अंक जो है हमारा, ये धनात्मक होना चाहिए। जब तक ये अंक धनात्मक है, तब तक हम इस पूरे को व्यंजक के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। तो इसके तात्पर्य ये हुए कि व्यंजक को हम एक या दो चर संख्याओं के माध्यम से, चर अवयवों के माध्यम से और अचर अवयवों के माध्यम से व्यक्त कर सकते हैं। अब हम ये देखेंगे, जैसा हमने बताया था कि एक व्यंजक में एक, दो या तीन पद भी हो सकते हैं। तो जैसे पूर्व संख्या में हमने लिया था बारह एक्स स्क्वायर मान लिया, लिख दिया यहाँ हमने बारह धन, अगर हम यहाँ तीन लिख दें तो ये क्या हो जाएगा? ये ये बारह एक्स स्क्वायर धन तीन, ये एक द्विपदीय व्यंजक हो गया। और हमने इससे पहले एक आपको ये बताया था, बारह गुणे एक्स वाई, ये क्या हो गया? एक पदीय व्यंजक हो गया। और इसी प्रकार यदि हम ये लिखें, यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि तीन पद हैं, बारह एक्स स्क्वायर एक पद हो गया, तीन एक्स एक पद हो गया, धन चार ये अगला पद हो गया। यानी इस संख्या में, इस व्यंजक में हमारे तीन पद हैं। तो ये कैसी संख्या हुई? त्रिपदीय संख्या या त्रिपदीय व्यंजक हो गया। यानी यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि व्यंजक से हम किसी बीजगणितीय अंक को व्यक्त करते हैं और उनको पदों के रूप में दर्शाते हैं। ये पद एक हो सकता है, दो हो सकता है और इसी प्रकार यदि दो से अधिक हो तो इनको को बहुपदी व्यंजक कह सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि कैसे गुणनखंड निकालें और गुणनखंड निकालने के विभिन्न प्रकार क्या हो सकते हैं। गुणनखंड को हम सर्वसमिकाओं के माध्यम से, यानी सर्वसमिकाएँ वो हैं जो हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म है, यानी मानक जो स्वरूप है उनको हम व्यक्त करके निकालते हैं। इसी प्रकार जब अभी हमने व्यंजकों के बारे में जाना, इन व्यंजकों के घातांकों की सहायता से इनके गुणनखंड किए जा सकते हैं। तीसरा जो हमारा एक प्रकार है निकालने का, वो है शेषफल प्रमेय के प्रयोग द्वारा। शेषफल प्रमेय के में यदि हमारा शेषफल ज़ीरो आता है, शून्य आता है तो हम ये कह सकते हैं कि भाज्य के हमने ऐसे दो गुणनखंड कर दिए जो भाजक और भागफल के गुणे के बराबर होगा। यानी दो हमारे क्या हो गए गुणनखंड, एक भाजक हो गया, एक भागफल हो गया। इसी प्रकार बहुपदी व्यंजकों में भी हम गुणनखंडों का आकलन करेंगे। अब हम ये बताएँगे कि मानक हमारे जो सर्वसमिकाएँ हैं वो किस प्रकार की हैं। सर्वसमिकाएँ माने जो सर्वथा मान्य हो, जिनका प्रयोग हम आसानी से और सीधे स्वरूप में कर सकते हैं। जैसे अगर हमारे पास ये सूत्र है का वर्ग, ये हमें पता है, ये होता है x धन y का होल वर्ग बराबर x का वर्ग धन दो एक्स वाई धन y का वर्ग। ये हमारी एक सर्वसमिका है। अगर हमें कहीं पर इस प्रकार का एक त्रिपदीय व्यंजक मिल जाए जिसमें एक दो चर हो x और y, और इनका स्वरूप जैसा इसमें दिया है उस प्रकार से हो, तो हम इन तीनों पदों की जगह या इस पूरे व्यंजक की जगह हम सीधे x धन y का होल वर्ग लिख देंगे और ये एक गुणनखंड हो गया। यानी x धन y को अगर हम दो बार गुणा करें इस प्रकार से, तो ये हमारा किसके बराबर हो जाना चाहिए? ये जो हमने ऊपर व्यक्त कर रखा है x का वर्ग धन दो एक्स वाई धन y का वर्ग। इसी प्रकार से हमारे पास और भी कई सर्वसमिकाएँ हैं। उदाहरण के लिए मान लिया अगर हमने x का वर्ग माइनस वाई का वर्ग लिख दिया तो हम इसको दो भागों में व्यक्त कर सकते हैं, x धन y गुणे x ऋण y। यानी अगर हमारे पास कहीं इस प्रकार का कोई सूत्र है या इस प्रकार का हम कोई व्यंजक पाते हैं तो इसको हम इन दो भागों में बांट सकते हैं और प्रत्येक को हम कहेंगे कि ये दोनों इसके गुणनखंड हैं। आज हमने ये जानने का प्रयास किया कि बीजगणितीय संख्याएँ या व्यंजक क्या होते हैं, बीजगणितीय संख्याओं को कैसे व्यक्त किया जा सकता है और इनके माध्यम से गुणनखंडों का आकलन किस प्रकार से करते हैं। कुछ प्रकार, कुछ विधियाँ हमने जानने का प्रयास किया है।